Welcome back दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं दशमलव भिन्न के बारे में, यानी कि Decimal fraction. सबसे पहले बात कर लेते हैं कि डेसिमल यानी कि दशमलव किसे को बोलेंगे। तो हर एक भिन्न में दस के घात को ही डेसिमल कहेंगे, ठीक है। हर एक भिन्न में दस का घात, जैसे कि बात किया जाए सेवन अपॉन टेन, तो इसको लिखेंगे जीरो पॉइंट सेवन, ठीक है। मतलब कि बट्टे के बाद जितनी संख्या में जीरो रहेगा दस के वन के बाद, यानी कि टेन रहा, एक जीरो है, तो पीछे से एक के बाद पॉइंट लगाना। क्वेश्चन अगर रहा कि सेवन अपॉन हंड्रेड, यानी कि दो जीरो है तो पीछे से सेवन जो है ना उसको पीछे से दो के बाद पॉइंट लगाना। तो सेवन तो एक ही डिजिट है, तो दो डिजिट के लिए आगे एक पॉइंट एक जीरो लगाना है, तो दो यहाँ पे संख्या आ गया, दो संख्या के बाद पॉइंट लगा देना है, ये आपका हो गया डेसिमल, ठीक है। अगर क्वेश्चन रहा थ्री अपॉन वन थाउजेंड, तो इसको कैसे सॉल्व करना है, तो जीरो पॉइंट जीरो जीरो थ्री, ठीक है। तो ये हो गया इसका सॉल्यूशन, मतलब कि दस के घात को ही दशमलव कहेंगे। अब क्वेश्चन आता है कि दशमलव को ऐड कैसे करना है, तो बस इतना दिमाग में रखना है कि पॉइंट के नीचे जितनी भी संख्या आएगा, मान लिया जाए कि नाइन पॉइंट सेवन प्लस करना है zero point zero zero three plus करना है जीरो पॉइंट सेवन सिक्स प्लस करना है ट्वेंटी थ्री पॉइंट फोर जीरो, क्या इसको ऐड करना है, तो सबसे पहले इसको अरेंजमेंट करना है, ठीक है। अरेंजमेंट करने के बाद ऐड करने से बढ़िया रहता है। नाइन पॉइंट सेवन है तो लिखेंगे नाइन पॉइंट सेवन, ठीक है। इसके बाद जीरो पॉइंट जीरो जीरो थ्री है, zero point zero zero three, point के नीचे पॉइंट होना चाहिए। जीरो पॉइंट सेवन सिक्स है, zero point seven six, then twenty three point four zero है, twenty three point four zero, point के नीचे सब में पॉइंट रहना चाहिए। एडिशन करने के लिए बोला तो ऐड कर देंगे। ये हो गया तीसरा स्टेप में थ्री का थ्री, यहाँ पर हो गया आपका सिक्स का सिक्स, ठीक है। यहाँ हम लोग जीरो भी डाल सकते हैं, जहाँ पर जी खाली नहीं है तो उसको हम जीरो भी लिख सकते हैं ताकि जोड़ने में आसान हो जाए, ठीक है। अब ये हो गया सेवन सेवन फोर्टीन और फोर, फोर्टीन और फोर एटीन का एट, कैरी में आया वन, तो वन यहाँ कैरी में चला जाएगा। नाइन वन टेन और थ्री थर्टीन का थ्री, कैरी में आया वन, टू और वन थ्री, यानी कि thirty three point eight six three इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है। सेम प्रोसेस अगर माइनस करने का बात आया, ठीक है, एट पॉइंट सिक्स माइनस करना है फोर पॉइंट सेवन को, ठीक है। तो बस पहले इसको अरेंजमेंट करते हैं और घटाना जैसे नॉर्मल हम लोग घटाव करते हैं। कैरी लेने के लिए एक यहाँ से कैरी लेंगे सिक्सटीन, सिक्सटीन में सेवन गया तो बच्चा आपका नाइन, ठीक है, पॉइंट हो गया, और ये बचा सेवन में फोर गया तो थ्री। सेम है मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन के लिए एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे कि थ्री पॉइंट नाइन इंटू करना है फोर पॉइंट सिक्स के साथ। तो प्लस में हम लोग क्या करते थे कि पॉइंट के बाद तीन संख्या है सबसे ज़्यादा, तो पॉइंट के बाद तीन संख्या पीछे भी रहेगा, ठीक है। लेकिन मल्टीप्लाई में ऐसा नहीं होता है। मल्टीप्लाई में जैसे कि है आपका three point nine and four point six, तो भिन्न ए इसको कंप्लीट करने के बाद देखा जाता है कि इसका पॉइंट के बाद कितनी संख्या है, इसके पॉइंट के बाद कितनी संख्या है। तो पॉइंट के बाद एक संख्या, इधर पॉइंट के बाद एक संख्या, यानी कि जो आंसर आएगा वो पॉइंट के पीछे दो संख्या रहेगा, यानी दो संख्या के बाद पॉइंट लगेगा, ठीक है। सॉल्व करके देख लेते हैं नॉर्मल। तो नौ छः चौवन के चार, कैरी में आया पाँच, छः तिया अठारह, अठारह और पाँच, ठीक है, तो हो जाएगा आपका तेईस, क्रॉस हो जाएगा। नौ चौक छत्तीस का छः, कैरी में आया तीन, चार तिया बारह, बारह तीन पंद्रह, ठीक है, ये हो जाएगा आपका फोर नाइन सेवन वन, दो पॉइंट, तो दो पॉइंट के बाद आ, दो संख्या के बाद पॉइंट लग जाएगा, यानी सेवनटीन पॉइंट नाइन फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से मल्टीप्ली मल्टीप्लाई करना है। इसका बेसिक सा अगर आ, किसी को अगर नहीं समझ में आए तो इसको हम लिख सकते हैं ऐसे करके, पॉइंट को हटाएंगे नीचे टेन आएगा, इधर भी पॉइंट हटाएं नीचे टेन आएगा। अब thirty nine into forty six करना है और नीचे टेन टेन हंड्रेड, ठीक है। अब बेसिक इसको मल्टीप्लाई करना है और टेन है पीछे दो, नीचे जो है दो संख्या रहेगा, दो जीरो रहेगा, तो पीछे से दो के बाद पॉइंट लगा देना, ठीक है। तो ऐसे प्रोसेस से भी हम लोग बना सकते हैं। चलिए डिवाइड प्रोसेस को समझ लेते हैं। डिवाइड प्रोसेस में आपका कि अगर क्वेश्चन है थ्री पॉइंट नाइन डिवाइड करना है फोर पॉइंट सिक्स के साथ, ठीक है, तो या फिर इसको नॉर्मल जिस तरह से हम लोग डिवाइड करते हैं वैसे डिवाइड करना है। अगर उसमें ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाए तो इसको कुछ इस तरह से लिखेंगे, thirty nine upon ten, divide को मल्टीप्लाई में चेंज करने के लिए इसका नीचे जो टेन होने वाला ऊपर चल जाएगा अपॉन फोर्टी सिक्स, ये टेन से टेन खत्म, thirty nine upon forty six. अब इसको डिवाइड करना, जो भी आएगा जीरो पॉइंट में आंसर आएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका पॉइंट सिक्स में कि डेसिमल को नॉर्मल Fraction में कैसे बदलें। नॉर्मल Fraction का मतलब हो गया आपका पी बटे क्यू के रूप में, मतलब कि परिमेय संख्या रेशनल नंबर के रूप में कैसे बदलें। तो सबसे पहले तो देखना है zero point two five two five two five है, यहाँ पर क्या रिपीट हो रहा है, टू फाइव ही रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो इसको क्या लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट टू फाइव के ऊपर में बार, तो इसके लिए दो रूल्स है समझने के लिए, ठीक है। बेसिक रूल जो हम लोग क्लास एट क्लास में या फिर 9 क्लास या फिर टेंथ क्लास में पढ़ते थे कि डेसिमल को, है ना, रेशनल नंबर में कन्वर्ट करना पी बटे क्यू के रूप में। तो पहले हम लोग बेसिक रूल बताते हैं, बेसिक रूल समझते हैं, ठीक है। उसके बाद ट्रिक्स के जरिए कैसे पी बटे क्यू के रूप में कन्वर्ट करेंगे उसको भी समझेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन आ जाता है आपका 0.25 के ऊपर में बार, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन है आपका 0.25 के ऊपर में बार है, तो इसको लिखेंगे माना कि x बराबर 0.25 के ऊपर में बार, यानी 25 ही रिपीट होगा बहुत सारा। क्वेश्चन नंबर 1 करते हैं, कितना संख्या रिपीट हो रहा है, दो संख्या रिपीट हो रहा है, तो दो संख्या के लिए हम लोग 100 से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर एक संख्या रिपीटेड होगा तो 10 से गुना करते हैं, ठीक है, और अगर तीन संख्या रिपीटेड होगा तो 1000 से गुना करते हैं। तो यहाँ लिखेंगे, ठीक है, दोनों तरफ दो संख्या है तो 100 से गुना करने पर, दोनों तरफ 100 से गुना करने पर, तो लेफ्ट साइड भी क्या करना, 100 से गुना करना और राइट साइड भी 100 से गुना करना। तो यहाँ हो जाएगा hundred into x equal to, इधर भी हो जाएगा hundred into zero point two five two five two five, ठीक है। अब ये हो जाएगा आपका हंड्रेड एक्स, हंड्रेड को इससे गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, पॉइंट दो संख्या पीछे चला जाएगा, यानी कि twenty five point two five two five two five, ठीक है, बढ़ते चला जाएगा। यहाँ पर टू फाइव टू फाइव बहुत सारा है, ठीक है, यहाँ पे तीन भी टू फाइव टू फाइव लिख सकते हैं या फिर अनंत तक लिख सकते हैं। तो पॉइंट के बाद इधर टू फाइव टू फाइव अपना मन मर्जी देना है, तो तीन यहाँ पे लिखें क्योंकि इधर भी पॉइंट के बाद तीन टू फाइव था तो यहाँ भी तीन टू फाइव लगाएं ताकि माइनस करने में आसान हो जाएगा। अब लिखेंगे समीकरण दो को एक से घटाने पर, ठीक है, लंबा प्रोसेस है तो पहले बेसिक तरीकों को समझना है, ठीक है, और ट्रिक्स तो चुटकी में हो जाएगा, बहुत ज़्यादा आसान है ट्रिक्स के जरिए इसका आंसर निकालना। पहले इक्वेशन नंबर टू को उतारते हैं, twenty five point two five two five two five, उसके बाद इक्वेशन नंबर वन को zero point two five two five two five, clear. अब दोनों को माइनस, माइनस करने के लिए माइनस का सिंबल, अब ये हंड्रेड एक्स में वन एक्स को माइनस करेंगे तो नाइन्टी नाइन एक्स, और इधर टोटल तो कट जाएगा, बचा ट्वेंटी फाइव, तो आंसर क्या हो जाएगा twenty five upon ninety nine, ठीक है। अब ट्रिक्स देखते हैं किस प्रकार से हम लोग इसको ट्रिक के जरिए आंसर निकालेंगे। क्वेश्चन अगर यही रहा twenty five, zero point twenty five के ऊपर बार, तो जस्ट जो क्वेश्चन है उसको पहले उतार देना है, ट्वेंटी फाइव अपॉन करना है, ट्वेंटी फाइव के ऊपर में बार है तो कितनी संख्या के ऊपर बार है, दो संख्या के ऊपर बार है, दो नाइन लगा देना, ठीक है।
अगर जीरो पॉइंट फोर्टी सिक्स के ऊपर हम बार रहेगा तो forty six upon ninety nine हो जाएगा, ठीक है। अगर क्वेश्चन रहा जीरो पॉइंट नाइन्टी एट के ऊपर हम बार रहा तो ninety eight upon nine nine, ठीक है। उसके बाद अगर जो कट जाए उसको काट देना है, अगर थ्री के टेबल में कट जाए, टू के टेबल में कट जाए तो उसको काट देना है, ठीक है। तो ये इसका बेसिक रूल है। और भी बेसिक रूल इसमें रहेगा, जैसे कि जीरो पॉइंट फोर सेवन के ऊपर में खाली सिंगल बार रहा, सेवन के ऊपर बार रहेगा तो उसको कैसे बनाएंगे, तो उसके लिए हम फोर्टी सेवन को उतारेंगे, जिसके ऊपर बार नहीं है उससे माइनस कर देना है अपॉन, उसके बाद जिसके ऊपर बार है उतना नाइन और जितने के ऊपर बार नहीं है उतना जीरो। तो एक संख्या के ऊपर बार है तो एक नाइन, एक संख्या के ऊपर बार नहीं है तो एक जीरो। इसका आंसर हो जाएगा forty three upon nine zero. Clear है। इसके बाद अगर कटना होता तो उसको काट देते हैं।